दोस्तों, UPSC IS exam में history एक crucial component है, लेकिन इसकी तयारी में हम aspirants एक बहुत बड़ी गलती करते हैं Medieval history की preparation के समय पर, अब Aurangzeb की death तक important events को due attention देते हैं और modern history की शुरुआत हमारी होती है 1857 reward से या फिर 1757 यानि Battle of Palasi से लेकिन 1707 से लेकर 1757 इन 50 सालों में भारत के इतिहास में क्या-क्या important events हुए, ये अक्सर हम भूल जाते हैं And these are the most ignored topics लेकिन UPSC exam के बदलते trend के हिसाब से इस time period से भी सवाल पूछे जाने की बहुत बड़ी संभावना है और इसको हम detail में और proper analysis के साथ cover कर रहे हैं हमारी साहस series of modern India में जहां पर visually appealing graphics के जरिए भारत के पूरे इतिहास को आपको demonstrate किया जाएगा हर एक important event उसकी क्या dimensions निकलती हैं और उन dimensions पर कैसे सवाल बन सकते हैं इसको हम विस्तार में चर्चा करेंगे हमारी साहस series में सो जल्दी कीजिए study IQ के YouTube channel पर जाकर इस series को जरूर subscribe करें